To study with Gyan Prakash. देखिए फ्रेंड्स, कल मैंने आप लोगों को बता दिया था कि केंद्रीय विद्यालय संगठन की ओर से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इस नोटिफिकेशन के माध्यम से सात, आठ और नौ तारीख को जो परीक्षाएँ होनी हैं, उनके जो टेस्ट सेंटर हैं यानी कि परीक्षा केंद्र, उसके बारे में आपको जानकारी यहाँ पर उपलब्ध करवा दी गई है। तो देखिए यहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर, प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल के लिए सात, आठ और नौ फरवरी को जो परीक्षाएँ होनी हैं उसके लिए टेस्ट सेंटर आप पता कर सकते हैं। देखो ये फाइनल एडमिट कार्ड नहीं है। फाइनल एडमिट कार्ड आपका कब आएगा? दो दिन पहले, आपकी परीक्षा से दो दिन पहले। लेकिन यहाँ पर आप पता कर सकते हैं कि आपकी परीक्षा किस डेट को है और किस सिटी में होनी है, ताकि आने जाने के लिए आप अपनी तैयारी कर सकें। आगे बढ़ते फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पीईटी 2022 का स्कोर कार्ड अब तक आपने डाउनलोड कर लिया होगा। UPSSSC की ओर से इस बार संभावना बन रही है कि UPSSSC PET 2022 के आधार पर बहुत सारी वैकेंसी जाने वाली हैं। इसमें मैं आपको बता दूं तो मुख्य रूप से एक तो जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी है जिसमें लगभग 5000 पद हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो लेखपाल में भी लगभग 5000 पदों पर वैकेंसी आ सकती है, क्योंकि 4000 पद जो थे वो रिक्त बताए गए थे, तो कुछ पद और ऐड होंगे, लगभग 5000 पद रहेंगे। लोअर पीसीएस के लिए भी वैकेंसी आने वाली है जिसमें लगभग 1000 पद या कुछ पद अधिक भी हो सकते हैं। इसके अलावा अगर देखें तो कृषि प्राविधिक के पद हैं और इसकी संख्या लगभग 3500 के आसपास है। ग्राम पंचायत अधिकारी के भी पद होंगे और भी कई सारे पद हैं। तो यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अपना एडमिट का, सॉरी, जो आपका रिजल्ट है उसको डाउनलोड कर लिया है, जो आपका स्कोर कार्ड है अगर डाउनलोड कर लिया है, तो आपका जो स्कोर है उसके आधार पर जो आपकी परसेंटाइल दी गई है, इससे आप कैसे पता कर सकते हैं कि जो रिजल्ट की लिस्ट है जिसमें लगभग कुल मिला के कितने छात्र हैं। तो फ्रेंड्स देखो, कुल मिला के यहाँ पर जो आवेदन हुए थे उसकी संख्या लगभग कितनी थी, लगभग सैंतीस लाख अट्ठावन हज़ार दो सौ नौ अभ्यर्थी थे जो आवेदन किए थे। परीक्षा में शामिल हुए थे कितने, पच्चीस लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ अड़सठ अभ्यर्थी जो थे ये परीक्षा में शामिल हुए। तो पच्चीस लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ अड़सठ अभ्यर्थियों में कितने अभ्यर्थी ऐसे हैं जो आपसे ऊपर हैं, यानी कि अगर इन सभी अभ्यर्थियों को जिनकी कुल संख्या मैं आपको बता रहा हूं कि लगभग कितनी है, पच्चीस लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ अड़सठ, तो अगर इनको वन टू थ्री इस प्रकार से किया जाए और टॉप टू बॉटम रैंकिंग में सबसे अधिक अंक फिर क्रमशः उससे कम अंक पर, तो आप कहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं ये आप परसेंटाइल से पता कर सकते हैं। देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप अपना परसेंटाइल यहाँ पर जैसे कि दिया गया है इसको आप देख लीजिए, और यहाँ पर अपना क्रम पता करने के लिए आप क्या करेंगे, कि 100 में से इसको, मतलब जो आपकी परसेंटाइल है इसको आप घटा दीजिए, ठीक है। तो जब आप इसको घटा देंगे तो जो भी रिजल्ट आपको प्राप्त होता है, ठीक है, तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि जैसे कि यहाँ पर जो रिजल्ट मिल रहा है हमको वो क्या, क्या मिल रहा है, nine point six five zero four four seven. मतलब ये हुआ कि ये जो आपका रिजल्ट है, जो आपका ये नॉर्मलाइज स्कोर है उनसठ दशमलव नौ आठ छः, ये अंतिम nine point six five five zero four four seven percent में आपका शामिल है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप जो कुल संख्या थी परीक्षा देने वालों की उसका ये परसेंटेज निकाल लें तो इसी में आप एडजस्ट करते हैं। तो अपना क्रम कैसे पता करेंगे आप, इसके लिए आप सबसे पहले तो nine point six five five यानी कि इसी में आप जो है एडजस्ट करते हैं, मतलब यही जो लास्ट का nine point six five five percent है इसी में आप आते हैं। इसके नीचे जो बच्चे हैं वो आपसे पीछे हैं, ठीक है। तो इसमें आप टोटल मल्टीप्लाई कर दीजिए पच्चीस लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ अड़सठ का, और फिर इसमें सौ से आप भाग दे दीजिए, ठीक है। इसके बाद जो आपका रिजल्ट आएगा, जो कैलकुलेशन से मान लिया आपने कर लिया, तो आपका रिजल्ट जो आ रहा है तो ये आ रहा है दो लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ इकतीस दशमलव छः तीन तीन एंड सो वन। तो मतलब ये हुआ कि अगर किसी का जो परसेंटाइल स्कोर है वो nine point three four four this है, तो उससे एबव दो लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ इकतीस बच्चे हैं। मतलब कुल मिला के देखा जाए तो दो लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ तीस बच्चे आपसे ज़्यादा नंबर प्राप्त किए हैं। तो आपका जो क्रम बन रहा है वो इस स्थान पर बन रहा है टोटल पच्चीस लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ अड़सठ बच्चों में, ठीक है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जैसे मान लेते हैं कि पाँच हज़ार पद हैं किसी भी वैकेंसी में, तो इसका जो तीस गुना होगा बच्चों को लगभग कॉल किया जाता है। पदों की संख्या अगर कम होगी तो गुना को बढ़ाया भी जा सकता है। लाइक एज अगर लोअर पीसेस के बारे में बात करें तो एक हज़ार पद हैं तो हो सकता है कि पचास गुना बच्चे बुला लिया जाए, और अगर पदों की संख्या ज़्यादा है तो हो सकता है कि, लेकिन मिनिमम तीस गुना बच्चों को तो कॉल किया ही किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर लगभग डेढ़ लाख, मतलब लगभग डेढ़ लाख जो बच्चे हैं वो कॉल किए जाएंगे अगर पाँच हज़ार पद होंगे तो। तो इस प्रकार से आप अपना परसेंटाइल जो है वो चेक कर सकते हैं। हालांकि मैं जो आपको बता रहा हूँ कि कितने गुना बच्चे बुलाए जाएंगे और कितना नंबर सेफ है, ये तो भविष्य की बात है। हो सकता है कि जो गुना है वो बढ़ा दिया जाए तो कम अंक प्राप्त करने वाले बच्चों को भी कॉल किया जा सकता है। तो इस प्रकार से आपको जो है थोड़ा सा मतलब जब तक मुख्य परीक्षा के लिए जो आवेदन के लिए फॉर्म नहीं आते हैं और कितने गुना बच्चों को कॉल किया जाता है, जब तक वो पता नहीं चलता है तब तक अनुमान लगाना व्यर्थ है। तो यहाँ पर मैं आपको एक जनरल आइडिया दे रहा था कि रिजल्ट की जो लिस्ट है, रिजल्ट की जो फाइल है, उसमें किस क्रम पर आप हैं, कितने बच्चे आपसे ऊपर हैं, इसका पता आप कैसे लगा सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि अब बात अच्छे से आप समझ गए होंगे कि अपने परसेंटाइल के आधार पर अपना क्रम, अपना यानी कितने बच्चे आपसे ऊपर हैं, इसका पता आप कैसे लगा सकते हैं, कितने टॉप स्कोरर बच्चों में अपने परसेंटाइल के मुताबिक आप एग्जिस्ट करते हैं, ये पता आप लगा सकते हैं। देखो फ्रेंड्स, प्रदेश के एडेड और राजकीय इंटर कॉलेजों में 5000 योग शिक्षकों की भर्ती के प्रस्ताव से जुड़ी फाइल पर वित्त विभाग की तमाम आपत्तियों की वजह से यह फिलहाल जो प्रस्ताव था ये ठंडे बस्ती में जाता दिख रहा है। यानी कि जो 5000 योग शिक्षकों की भर्ती होनी थी, फिलहाल अभी इसके बारे में कोई अपडेट नहीं है कि ये भर्ती कब स्टार्ट होगी, क्योंकि मामला जो है वो ठंडे बस्ते में अभी इस पर विचार नहीं हो रहा है। करीब चार महीने पहले माध्यमिक शिक्षा विभाग की ओर से यह प्रस्ताव शासन को भेजा गया था। प्रस्ताव पर शीघ्र निर्णय लेने का अनुरोध किया गया था, परंतु शासन के वित्त की ओर से कई आपत्तियों के साथ यह फाइल वापस लौट आई है। महत्वपूर्ण यह है कि इस मुद्दे पर माध्यमिक शिक्षा विभाग का कोई जिम्मेदार कुछ बोलने को तैयार नहीं है। माध्यमिक शिक्षा विभाग द्वारा भेजे गए प्रस्ताव में दो बिंदु पर निर्णय लेने का अनुरोध किया गया था। पहला बिंदु था कि जो एडेड हैं और राजकीय इंटर कॉलेज हैं, संविदा पर एक एक योग शिक्षक की बहाली कर दी जाए। दूसरी बात कही गई थी कि जहां पर ऑलरेडी पहले से खेल और शारीरिक शिक्षक है उनको ही योग शिक्षक बना दिया जाए और उन्हें ही योग का सर्टिफिकेट कराकर उनको योगा टीचर के रूप में नियुक्ति दे दी जाए। लेकिन फिलहाल पैसे की दिक्कत और ये भर्ती फिलहाल अभी ठंडे बस्ते में। आगे बढ़ते हैं। देखो फ्रेंड्स, अगर आप यूज करते हैं फेसबुक तो आप Study with Gyan Prakash ज़रूर जो है सर्च करिएगा एक बार, और ये हमारा पेज भी है और ग्रुप भी है, तो दोनों को एक बार आप लोग जाके मतलब संभव तो दोनों में ऐड हो जाइए, नहीं तो कम से कम फेसबुक पेज को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, आपको लगातार अपडेट्स यहाँ पर मिलती रहती है। और संस्कृत स्कूलों में संविदा पर 2000 शिक्षक भर्ती होगी, तो ये भी बहुत बड़ी खबर है कि यूपी के संस्कृत स्कूलों में जल्दी संविदा पर 2000 शिक्षक भर्ती की जाएगी। इसके साथ ही दो वर्ष पूर्व संविदा पर भर्ती किए गए 440 शिक्षकों की सेवा का नवीनीकरण भी किया जाएगा। तो इसके लिए विभाग ने प्रस्ताव भेज दिया है और इससे क्या होगा कि संस्कृत विद्यालयों में शिक्षकों की कमी जो होगी वो दूर होगी। राज्य के संस्कृत विद्यालयों में 1990 से कोई भर्ती नहीं हुई। भर्तियां न होने से तमाम स्कूल शिक्षक के अभाव में बंदी की कगार पर हैं। दूसरी तरफ अस्थायी भर्तियां नियमों की फेर में फंसी हुई हैं। तो प्रदेश में कुल नौ सौ तिहत्तर इंटर कॉलेज हैं, जिसमें मानकों के अनुसार चार हज़ार आठ सौ पैंसठ।
शिक्षक होने चाहिए। तो संस्कृत स्कूलों में संविदा पर 2000 शिक्षकों की भर्ती करने के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। अभी अब जो आगे की जो प्रक्रिया होगी इसके बारे में जैसे ही कोई जानकारी मिलती है हम आपको उपलब्ध करवा देंगे। यूपीपीएससी की वेबसाइट पर कल से चार विभागों के लिए आवेदन शुरू हो जाएंगे और ये कौन-कौन से विभाग हैं तो मैंने कल आपको बताया था इसके बारे में कि मद्य निषेध विभाग में क्षेत्रीय मद्य निषेध और सामाजिक उत्थान अधिकारी का पद है, दो पद रहेंगे। आबकारी विभाग में प्राविधिक अधिकारी के दो पद, भूतत्व और खनिकर्म विभाग में सहायक वेधन अभियंता का एक पद, आयुष विभाग में प्राचार्य के चार पद और प्राचार्य होम्योपैथिक के छह पदों पर आपको जो नोटिफिकेशन साठ नोटिफिकेशन कल ही पेपर में आ गया था और आवेदन जो होंगे वो कल से स्टार्ट हो रहे हैं। जिनको आवेदन करना है वो फटाफट आवेदन कल से कर सकते हैं। और देखो बस कंडक्टर भर्ती जो कि आई थी प्रयागराज में, तो इस पर कुल दो सौ पैंसठ पद थे। बेरोजगारी का आलम देखिए फ्रेंड्स कि कुल उनतालीस हज़ार आठ सौ पैंसठ अभ्यर्थियों ने इस पर आवेदन किया और इसमें कंडक्टर की योग्यता से ज़्यादा वाले हैं, मतलब कोई एम ए है तो किसी ने डिप्लोमा किया है। एक्चुअली फ्रेंड्स अगर देखा जाए तो वाकई में बेरोजगारी भी है और अयोग्यता भी है। अयोग्यता कैसे है इसका पता आप ऐसे लगा सकते हैं कि अभी UPSSSC की जो परीक्षा हुई पेट की, उसमें बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं, मतलब कि आप समझिए कि तैंतीस नंबर पर, मतलब तैंतीस नंबर प्राप्त करने या यूँ कहिए कि तैंतीस नंबर के से कम नंबर प्राप्त करने वाली संख्या जो है वो साढ़े बारह लाख है। मतलब पच्चीस लाख में से साढ़े बारह लाख तैंतीस नंबर भी प्राप्त नहीं कर पाए हैं। तो अलग-अलग बातें हैं, चलते हैं आगे बढ़ते हैं। पेपर लीक मामले में देश भर के पचास जगहों पर तलाशी। मामला क्या है? हिमाचल प्रदेश के पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में सीबीआई ने मंगलवार को देश भर में पचास जगहों पर दबिश दी। तलाशी के दौरान आपत्तिजनक दस्तावेज भी बरामद हुए हैं। अधिकारियों ने बताया कि कांस्टेबल पद के लिए लिखित परीक्षा में प्रश्नपत्रों के लीक होने से संबंधित दो मामलों की जांच चल रही है। जांच में केंद्रीय एजेंसी ने मंगलवार को सात राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में रिक्त स्थानों की तलाशी ली है। तो ये अभियान उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, दिल्ली, पंजाब, उत्तर प्रदेश भी है और हरियाणा में चलाया गया। फिलहाल हर जगह जहाँ पर परीक्षाएं होती हैं वहाँ पर ऐसे लोग पहुँच ही जाते हैं। और देखो friends, K V S, P R T, T G T और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए top 500 most important current affair की सीरीज चलाई जा रही है, जिसके चार वीडियो अब तक अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने अभी तक एक भी वीडियो वॉच नहीं किया है तो ज़रूर जाके देख लें, इससे आपका एक टॉप लेवल का रिवीजन हो जाएगा। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अब आज की शुरुआत करते हैं दिन की और एक शानदार शुरुआत। बने रहिए हमारे साथ, हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।